हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम नी जॉइंट की एक और पेनफुल कंडीशन के बारे में बात करेंगे जो जनरली एथलीट्स और रनर्स में होती है, जिसे कहते हैं jumpers knee. Jumper's knee condition को मेडिकल लैंग्वेज में patellar tendonitis भी कहते हैं। इसमें उस टेंडन या बैंड की इंजरी हो जाती है जो आपके नी कैप से कनेक्टेड रहता है, मतलब patellar bone to tibial bone. Patellar tendon का जो मेन फंक्शन होता है वो थाई की फ्रंट मसल्स के साथ ही होता है। ये बेसिकली किक, रन और जंप के समय घुटने को सीधा करता है। ये कंडीशन उन एथलीट्स में ज़्यादा देखने को मिलती है जो ऐसे स्पोर्ट्स में इन्वॉल्व होते हैं जिसमें फ्रिक्वेंट jumping की ज़रूरत होती है, जैसे बास्केटबॉल और वॉलीबॉल। हालांकि जो लोग jumping जैसे स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं उन्हें भी ये दिक्कत हो सकती है। इस कंडीशन को होने का जो मेन कारण होता है वो है घुटने का बार बार ज़रूरत से ज़्यादा मुड़ना और सीधा होना, मतलब नी जॉइंट का ओवर यूज़ होना। इस ओवर यूज़ की वजह से ही पटेलर टेंडन पर रिपीटेड स्ट्रेन पड़ने लगता है और फिर टेंडन्स में छोटे छोटे टीयर्स होना शुरू हो जाते हैं। अगर इसमें आप इनिशियल स्टेज पर ही रिपीटेड एक्टिविटी को करना रोक देते हैं तो ऐसे में बॉडी खुद ही उन छोटे छोटे टीयर्स को रिपेयर करना शुरू कर देती है। लेकिन जब आप रिपीटेड एक्टिविटी को करना नहीं रोकते हैं तो वो छोटे छोटे टीयर्स बड़े टीयर्स में कन्वर्ट हो जाते हैं और फिर नी में पेन, इन्फ्लेमेशन और वीकनेस की शिकायत होनी शुरू हो जाती है।
इन सिम्टम्स को नज़रअंदाज करके अगर कुछ हफ्तों के बाद भी रिपीटेड स्ट्रेन पड़ना नी जॉइंट पर कम नहीं होता है तो ये कंडीशन टेंडिनोपैथी में कन्वर्ट हो जाती है। टेंडिनोपैथी टेंडिनाइटिस का क्रोनिक फॉर्म होती है जिसमें टेंडन के कोलेजन प्रोटीन्स डिजनरेट होने लगते हैं। इस कंडीशन को पहचानने के लिए कुछ पर्टिकुलर सिम्टम्स होते हैं, जैसे पटेला टेंडन के जस्ट नीचे और नी कैप के पीछे वाले पोर्शन में दबाने पर दर्द होना और सूजन का होना। इसके अलावा jumping, रनिंग और वॉकिंग के समय भी घुटने में दर्द होना। कभी कभी जंपर्स नी के सिम्टम्स इतने सीवियर हो जाते हैं कि नी की दूसरी कंडीशन और मेडिकल प्रॉब्लम से भी रिजेंबल कर सकते हैं, तो ऐसे में बेहतर होता है कि हेल्थ केयर प्रोवाइडर के थ्रू ही डायग्नोसिस हो, क्योंकि इसके डायग्नोसिस के लिए जनरली एक्सरे करवाने की ज़रूरत पड़ती है। अब बात करते हैं सबसे ज़रूरी पार्ट यानी इसके ट्रीटमेंट की। ट्रीटमेंट के दो ऑब्जेक्टिव होते हैं, एक इन्फ्लामेशन यानी सूजन को कम करना और दूसरा टेंडन की हीलिंग करना। जब घुटने में दर्द और सूजन है तो सबसे पहले आपको रेस्ट करना है, सीढ़ियाँ नहीं चढ़नी है और ऐसे स्पोर्ट्स नहीं खेलने हैं जिसमें jumping की ज़रूरत पड़ती है।
आप इसमें कंप्लीट रेस्ट ना लेकर कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट कर सकते हैं जो नीज़ के लिए आसान हों, जैसे स्विमिंग, वॉकिंग और क्रॉस कंट्री स्कीइंग। इसके अलावा बैठते समय घुटने को सीधा रखना है, चौकड़ी मारकर नहीं बैठना है और अपने दर्द को ठीक होने का पूरा समय देना है। ट्रीटमेंट के पार्ट में ही दर्द और सूजन को कम करने के लिए दिन में दो से तीन बार बीस बीस मिनट के लिए आइसिंग करें और इसके अलावा थाई मसल्स की स्ट्रेचिंग और स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस करें। इस कंडीशन के दो हफ्ते के बेसिक एक्सरसाइज प्रोग्राम में पांच एक्सरसाइजेस हैं, जिसमें तीन स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस और दो स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइजेस हैं। इसमें सबसे पहली एक्सरसाइज है हैमस्ट्रिंग स्ट्रेच। ये एक्सरसाइज करने के लिए सबसे पहले अपने अफेक्टेड लेग को टेबल पर या किसी चेयर पर सामने इस तरह से सपोर्टेड रख लीजिए। फिर अपने हिप के लेवल से धीरे धीरे तब तक आगे की तरफ बेंड होइए जब तक कि आपको अपनी बैक ऑफ थाई और नी में जेंटल स्ट्रेच आना फील नहीं होता है। इस स्ट्रेच को आप पंद्रह से बीस सेकंड के लिए होल्ड करिए और फिर रिलैक्स हो जाइए और सेम एक्सरसाइज को तीन बार रिपीट करिए। नेक्स्ट एक्सरसाइज है क्वाड्रिसेप्स स्ट्रेच। ये एक्सरसाइज करने के लिए आप सेम पोजीशन अटेन करिए जो पिक्चर में शो की हुई है। इसमें जैसे ही आप अपनी हील को बटक के पास लेकर जाओगे तो उसी टाइम आपको अपनी कमर को भी जेंटली थोड़ा पीछे की तरफ झुकाना है। झुकाते ही आपको थाई के फ्रंट पोर्शन और नी में एक जेंटल स्ट्रेच फील होना चाहिए। स्ट्रेच को पंद्रह से बीस सेकंड के लिए होल्ड करने के बाद रिलैक्स हो जाइए और फिर तीन बार सेम एक्सरसाइज को रिपीट करिए। नेक्स्ट स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज है लेटरल हिप और थाई स्ट्रेच। इसे करने के लिए आप अपने अनअफेक्टेड लेग को अफेक्टेड लेग के आगे बिल्कुल इसी तरह से क्रॉस करिए जैसा पिक्चर में दिखाया गया है। इसे अच्छे से समझने के लिए आप मान लीजिए कि अगर आपका राइट लेग अफेक्टेड है तो आप लेफ्ट लेग को राइट लेग के आगे लाकर क्रॉस करिए और फिर अपनी वेस्ट के लेवल से अपनी अपर बैक को लेफ्ट साइड की तरफ बेंड करना शुरू करिए और साथ ही अपने राइट हिप को भी बाहर की तरफ पुश करिए। ऐसा करते ही हिप के बाहरी हिस्से पर एक जेंटल स्ट्रेच फील होना चाहिए। इसे पंद्रह से बीस सेकंड के लिए होल्ड करिए और फिर रिलैक्स हो जाइए और सेम एक्सरसाइज को तीन बार फिर से रिपीट करिए। स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस के बाद अब बात करते हैं स्ट्रेंथ बिल्ड एक्सरसाइजेस पर। इसमें पहली एक्सरसाइज है स्ट्रेट लेग लिफ्ट। ये एक्सरसाइज करने के लिए सीधा होकर ज़मीन या बेड पर लेट जाइए। इसके बाद अपनी क्वाड्रिसेप्स मसल यानी जांघ की आगे वाली मांसपेशियों को टाइट कीजिए ताकि नी जॉइंट बिल्कुल फ्लैट, स्ट्रेट और फुली एक्सटेंडेड हो जाए। अब फुली एक्सटेंडेड करके पैर को पैंतालीस डिग्री तक ऊपर उठाएं। वहां एक सेकंड के लिए रुकें और फिर पैर को वापस नीचे ले आएं। रिलैक्स होकर फिर से एक्सरसाइज को एटलीस्ट बीस बार रिपीट करें।
इस एक्सरसाइज में अगर पैर उठाते समय आपका पैर सीधा नहीं हो पा रहा है, वो बेंड हो रहा है, तो फिर आप इस एक्सरसाइज को बिल्कुल भी ना करें। ऐसे में आप पहले क्वाड्रिसेप सेटिंग एक्सरसाइजेस करें। इसके लिए एक पतले टॉवल रोल को नी के नीचे लगाकर उसे दबाएं, पाँच सेकेंड होल्ड करें और फिर रिलैक्स हो जाएं। सेम एक्सरसाइज को बीस बार रिपीट करें। कुछ दिनों के बाद जब क्वाड्रिसेप सेटिंग एक्सरसाइजेस करके पैर सीधा होने लगेगा तो फिर उसके बाद ही स्ट्रेट लेग लिफ्ट एक्सरसाइजेस को आप कंटिन्यू करें। इसमें सेकेंड स्ट्रेंथनिंग एक्सरसाइज है शॉर्ट आर्क लिफ्ट। ये एक्सरसाइज करने के लिए आप टॉवल को या फिर एक छोटे ब्लैंकेट को रोल करके घुटने के नीचे लगा लीजिए। इसे लगाते ही घुटना इतना बेंड होना चाहिए कि आपकी एड़ी फ्लोर या बेड से टच रहे। प्रॉपर पोजीशनिंग लेने के बाद आप धीरे धीरे अपने पैर के पंजे को ऊपर की ओर लिफ्ट करना शुरू करें और घुटने को सीधा करें। सीधा करके पाँच सेकंड के लिए होल्ड करें और फिर धीरे धीरे वापस पंजे को नीचे की ओर ले आएं। सेम एक्सरसाइज को पंद्रह से बीस बार रिपीट करें। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इस वीडियो को ज़रूर LIKE करें और आपको लगता है कि ये वीडियो आपके किसी फ्रेंड या रिलेटिव के लिए इन्फॉर्मेटिव है तो उसे ये वीडियो ज़रूर शेयर करें। साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर रेगुलर फिजियोथेरेपी वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। Thank you.